नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। लोकसभा चुनाव के बाद सभी की नज़रें अब राज्य के दो राज्यसभा सीटों पर टिक गई है। बिहार के राजनीतिक गलियारों में इस पर खूब चर्चा हो रहा है और कहा जा रहा है कि rjd को नुकसान ही नुकसान है और उसे अपनी एक जीती हुई सीट भी गंवानी पड़ेगी। हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट संतोष कुमार हैं और इनसे समझते हैं कि बिहार में दो सीटों के लिए होने वाले राज्यसभा चुनाव को लेकर क्या कुछ रणनीति जो है पार्टियां बना रही है। संतोष जी, जिस तरह से कहा जा रहा है, इस बात की बहुत चर्चा है कि rjd जो उसके पास मीसा भारती का सीट था, अब जेडीयू को जाना तय है।
देखिए, निश्चित तौर पर राज्यसभा का जो भी उपचुनाव होता है तो वो सत्ता पक्ष का होता है, जिसके पास बहुमत होता है उसी की सीट होती है। राज्यसभा का हो या विधान परिषद का उपचुनाव सत्ता पक्ष के साथ जाता है। और अभी जो स्थिति है, अगर rjd जैसे चर्चा है कि भाई रोहिणी आचार्य लड़ेगी या rjd कैंडिडेट देगा महागठबंधन, तो ऐसी स्थिति में आठ सीट की वोट की ज़रूरत होगी महागठबंधन को। तो आठ वोट कहाँ से लाएंगे? और आठ वोट अगर इंतजाम कर लेते हैं तो आठ वोट इंतजाम करने का मतलब है कि सरकार का तख्ता पलट हो जाना, नीतीश सरकार का गिरना।
जी।
जिस दिन आठ वोट इंतजाम हो जाएगा उस दिन नीतीश सरकार गिर जाएगी। तो मुझे लगता है कि ये बहुत ही मुश्किल कार्य है वर्तमान परिस्थिति में, चूँकि केंद्र में बीजेपी की सरकार है और बिहार में भी एनडीए की सरकार है, तो ऐसी परिस्थिति में मुश्किल लग रहा है, क्योंकि बहुमत साबित nitish kumar ने कुछ ही महीने पहले अपना बहुमत साबित किया, जो tejashwiyadav ने भी अविश्वास प्रस्ताव लाया था और वो मात्र तीन वोट से वो प्रस्ताव गिर गया था, तीन या पाँच वोट से।
जी जी।
तो अभी भी वही स्थिति है, कोई चेंज तो हुआ नहीं। rjd के और विधायक सांसद बन गए इंडिया गठबंधन के, तो वो सीट भी रिक्त हो गई, तो और संख्या घट गई है। तो ऐसी स्थिति में मुझे लगता है कि दोनों राज्यसभा की सीट और एक विधान परिषद की सीट एनडीए के खाते में जाएगी। एक तो बीजेपी का सीट है विवेक ठाकुर का, तो उसे बीजेपी के राज्यसभा जाएंगे, और rjd से मीसा भारती का सीट खाली हुआ है तो उसे जदयू के जाएंगे, जदयू से। और rjd के एमएलसी का सीट रामबली सिंह का खाली हुआ, उससे भी मुझे लगता है कि जेडीयू के लोग ही, ये भगवान सिंह कुशवाहा की बात आ रही है। तो अभी जो बिहार की राजनीति हो गई है, मतलब कुशवाहा राजनीति के इर्द गिर्द घूमने लगी है। स्थिति वही है कि एक को मनाऊं तो दूजा रूठ जाता है, किसे मनाऊं और किसे रूठने दूं, ये स्थिति हो गई है बिहार की राजनीति में।
nitish kumar पिछले 20 वर्षों से लव कुश की राजनीति कर रहे थे। उनका वोट बैंक माना जाता था कुर्मी कोयरी का वोट। जब भारतीय जनता पार्टी से अलग होकर के nitish kumar राजद राजद के साथ सरकार बनाए तो भारतीय जनता पार्टी ने कुशवाहा वोट में सेंधमारी के लिए, nitish kumar के वोट बैंक कुशवाहा को तोड़ने के लिए samratchaudhary को प्रदेश अध्यक्ष बनाया, ताकि कुशवाहा वोट को तोड़ा जा सके। और उसमें उन्हें सफलता मिलती भी अगर nitish kumar लालू प्रसाद के साथ गठबंधन में रहते तो लोकसभा चुनाव में निश्चित तौर पर कुशवाहा वोट बीजेपी की तरफ ज़्यादा संभावना थी जाने की। लेकिन nitish kumar फिर भाजपा के साथ आगे पलटी मार के, तो ऐसी स्थिति में अब samratchaudhary की का महत्व खत्म हो गया कि कुशवाहा के नेता तो नीतीश ही माने जाते थे, तो अब तोड़ेंगे तो भी नीतीश के कोई क्रेडिट जाएगा। ऐसे समय में भाजपा ने कुशवाहा कार्ड के लिए फिर नीतीश पर छोड़ दिया, एक भी कुशवाहा समाज से टिकट नहीं दिया। और इधर लालू प्रसाद ने गेम खेल दिया है, सात rjd से और लगभग इंडिया गठबंधन से आठ या नौ कैंडिडेट को उस कुशवाहा समाज से टिकट दे दिया। तो बी, पूरे बिहार में कुशवाहा का माहौल बन गया, कुशवाहा समाज rjd की तरफ मुखातिब हो गए। कहीं दस परसेंट, कहीं बीस परसेंट, कहीं पचास परसेंट, कहीं हंड्रेड परसेंट। कुशवाहा वोट इस तरह से पलटी मारा rjd के साथ कि बिहार में औरंगाबाद चित्तौड़गढ़ माना जाता था, वहाँ आज़ादी के बाद से कभी कोई दूसरी जाति का कैंडिडेट जीता ही नहीं, हमेशा राजपूत समाज के लोग जीतते थे। और पहली बार कुशवाहा समाज वहाँ से जीत, कुशवाहा समाज की जीत हुई।
जी जी।
तब अब एनडीए का कान खड़ा हुआ कि भाई कुशवाहा वोट तो अब नीतीश के आने के बाद samratchaudhary के बावजूद कुशवाहा वोट छिटक गया। अब उस पर मंथन हो रही कि कैसे कुशवाहा वोट को फिर से अपने पाले में लाया जाए। लालू प्रसाद ने फिर नहले पे दहला मार दिया, कुशवाहा को संसदीय दल का नेता बना दिया लोकसभा में, जो कि कोई नहीं सोच सकता था कि abhaykushwaha को संसदीय दल का नेता बनाया जाएगा। पहली बार वो जीत के आए थे। मीसा भारती का सब तरफ चर्चा था, मीसा भारती को बधाई भी मिल रही थी कि भाई आप बन रहे हैं अब नेता संसदीय दल के, राज्य संसदीय दल के। लेकिन tejashwiyadav और लालू यादव ने एक तीर से कई शिकार कर दिए। अब जब abhaykushwaha बन गए तो भाजपा के तरफ से भाजपा और जदयू की मजबूरी हो गई है कि राज्यसभा में कुशवाहा को भेजे या एमएलसी कुशवाहा को भेजे।
किसी हम्म।
तो एमएलसी में तो भगवान सिंह कुशवाहा का नाम आया है और राज्यसभा में एक सीट पर किसी कुशवाहा या upendra kushwaha को भेजने की बात हो रही है। चर्चा काफ़ी जोर शोर से है कि upendra kushwaha को भेजा जाए ताकि कुशवाहा वोट को फिर से वापस लाया जा सके।
अब कुशवाहा वोट को लाने के चक्कर में अब फिर इधर से राजपूत समाज की नाराज़गी सुनने को आ रही है कि राजपूत समाज नाराज़ हो रहा है। यूपी में राजपूतों ने अपनी नाराज़गी दिखाई तो अयोध्या तक को हार का सामना करना पड़ा। प्रधानमंत्री जी को छः लाख से डेढ़ लाख पे आना पड़ गया।
वोट जी जी।
तो राजपूत समाज से भी एक भेजने की बात चल रही है कि भाई अगर कुशवाहा को भेज देंगे तो राजपूत नाराज़ हो जाएगा, क्योंकि राजपूत से किसी को मंत्री नहीं बिहार से बनाया गया राजपूत समाज से, जबकि भूमिहार से दो दो मंत्री बना दिया गया। गिरिराज सिंह और lalan singh दो दो भूमिहार मंत्री बन गए और राजपूत समाज से एक भी नहीं। तो यह राजपूतों में नाराज़गी है। तो ये कुशवाहा वोट तो छिटक ही गया है, कहीं राजपूत वोट भी ना छिटक जाए एनडीए से। इसलिए एक तैयारी चल रही है कि राजपूत से आर के सिंह को या सुशील सिंह को या किसी भी राजपूत समाज से नेता को राज्यसभा भेजा जाए, गोपाल नारायण सिंह, किसी को भी राज्यसभा फिर से भेजा जाए ताकि राजपूतों की नाराज़गी दूर हो सके।
जी जी जी। डैमेज कंट्रोल करने की।
जी।
हम्म।
तो बिहार की राजनीति इस समय कुशवाहा और राजपूतों के इर्द गिर्द घूम रही है।
आ, आपने संतोष जी ये कहा कि अभय कुशवाहा को लालू यादव ने संसदीय बोर्ड का नेता बना दिया और नहले पे दहला चल दिया, लेकिन कई जगह इसकी आलोचना भी हो रही है और कह, कहा ये भी जा रहा है, खास करके राजनीतिक गलियारों में कई कह रहे हैं लोग कि लालू यादव ने अपने पैर में कुल्हाड़ी मार ली है।
नेता बना। देखिए, ये कौन लोग बोल रहे हैं? आप देखिए कि वो बोलने वाले लोग होंगे एनडीए के लोग, भाजपा के लोग, जो लालू विरोधी लोग होंगे वो बोल रहे होंगे, लालू के समर्थक कोई नहीं बोल रहे होंगे। ऐसा नहीं है कि केवल बीजेपी में अंधभक्त है, लालू के भी अंधभक्त हैं। लालू जो डिसीजन लेंगे उनके साथ लोग रह रहे हैं। तो वो जो उनके विरोधी हैं, जो अपर कास्ट लोग हैं, वही लालू की आलोचना कर रहे हैं। और ये लालू प्रसाद ने निश्चित तौर पर बहुत बड़ी गलती की, जैसे राज्यसभा चुनाव में निश्चित तौर पर बहुत बड़ी गलती की, मीसा को चुनाव लड़ाने का कोई मतलब नहीं, वो तो जीत के भी हार गए। राज्यसभा और लोकसभा में कोई अंतर नहीं है।
जी जी।
तो मीसा भारती लो, लोकसभा भले जीत गए लेकिन राज्यसभा तो हार गई। अब वो सीट तो उनके हाथ से चला गया। अभी चार साल राज्यसभा में एक उनका सांसद रहता, अब तो वो एनडीए के खाते में चले गए। जब राष्ट्रपति का चुनाव होगा, जब वोटिंग की नौबत आएगी तो एक एक वोट का महत्व होता है। तो यहाँ tejashwiyadav, लालू प्रसाद और मीसा भारती की बहुत बड़ी गलती है। ये कहा जाए कि बेवकूफ़ी वाला कदम कहा जा सकता है। हाँ, रोहिणी को लड़ाया जा सकता था पाटलिपुत्रा से तो वो भी जीतती और राज्यसभा भी बचा रहता। तो अब तो भले लोकसभा जीत गया, राज्यसभा तो चला गया। लेकिन nitish kumar को देख लीजिए आप, nitish kumar जब से मुख्यमंत्री बने कभी चुनाव लड़ते ही नहीं है। तो जब आपके पास साधन है तो लड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, बिहार की राजनीति अब राज्यसभा चुनाव पर टिकी हुई है। राज्यसभा चुनाव में के बाद फिर जातीय ध्रुवीकरण होगा। अब किसको बनाया जाता है, राजपूत से, कुशवाहा से, भूमिहार से, ऐसे भाजपा का रहा है क्रेडिट कि ज़्यादातर कायस्थ और भूमिहार को ही राज्यसभा एमएलसी दिया जाता है। अगर राजपूत को बनाया जाता है तो भूमिहार में नाराज़गी हो कि भूमिहार सीट का, का खाली हुआ सीट पर राजपूत को भेज दिया गया। तो बोले ना, एक को मनाने में दूजा रूठ जाता है वाली स्थिति हो गई है। और अब भाजपा और जदयू को निर्णय लेना है कि इसमें क्या करना है, वो निर्णय लेंगे।
जी जी। rjd के पास खोने के लिए कुछ भी नहीं है।
rjd के पास खोने के लिए तो है ना भाई, राज्यसभा सीट तो खो ही रहे हैं ना rjd, उनका तो जीता हुआ सीट राज्यसभा जा रहा है, राज्यसभा सीट जा रहा है।
जी जी।
और अब चूंकि लड़ाने से भी मुझे नहीं लगता है कि कोई फ़ायदा। अगर चुनाव राज्यसभा में कैंडिडेट देते हैं तो आठ वोट होना मुश्किल है आज के समय में। लेकिन चर्चा ये है कि भाई राज्यसभा से rjd कैंडिडेट देगा, लेकिन अभी तक उपचुनाव में जनरली कैंडिडेट नहीं दिया जाता है। राज्यसभा हो एमएलसी के उपचुनाव में कैंडिडेट नहीं दिया जाता है। लेकिन अब राजनीति की परिस्थिति बदल रही है, लोग कैंडिडेट दे रहे हैं, चुनाव में कोई भी आजमा सकता है।
जी जी। तो सियासत में कुछ भी संभव है और लोकतंत्र की ये खूबसूरती है, लेकिन यहाँ देखने वाली बात यह है कि जिस तरह से lalu prasad yadav kushwaha वोट बैंक पर अपनी नज़रें गड़ाए हुए हैं और तेजस्वी एक के बाद एक कुशवाहा समाज को ओबलाइज करने की कोशिश में जुटे हुए हैं, तो एनडीए गठबंधन भी पीछे नहीं है। जैसा कि सीनियर जर्नलिस्ट संतोष जी ने बताया कि न सिर्फ एमएलसी बल्कि एनडीए गठबंधन राज्यसभा के उम्मीदवार के तौर पर भी एक सीट कुशवाहा समुदाय के लोगों के लिए सुरक्षित रख रही है और उन्हें ही मैदान में उतारने जा रही है। यानी कि बीजेपी नहले पे दहला मारने वाली है। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर अपना महत्वपूर्ण विचार और सुझाव ज़रूर दें। धन्यवाद।